गाइस अगर आप लोगों को याद हो तो हम लोगों ने एक वेबसाइट बनाई थी जो कि पर्सनल पोर्टफोलियो वेबसाइट थी। आप में से कई लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि उसको कन्वर्ट किया जाए React में, उसमें और फीचर्स ऐड किए जाएं। ये सारी की सारी चीज़ें मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कैसे की जा सकती हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और अपनी पोर्टफोलियो वेबसाइट पर और काम करते हैं। Let's get started. सो मैं यहाँ पर सबसे पहले जो वेबसाइट है उसको देखूंगा कि यार वहाँ पर मैंने किया क्या था, और उसके बाद हम लोग एक प्लान बनाएंगे कि क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जो कि की जा सकती हैं उस वेबसाइट पे। तो ये रही हमारी पोर्टफोलियो वेबसाइट जो कि हमने बनाई थी। तो मैं वी एस कोड को खोलूँगा। वी एस कोड को खोलने के बाद ये ड्रैग करने वाला हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये मैंने ड्रैग कर दिया यहाँ पर और मेरा वी एस कोड में खुल जाना चाहिए। मैं एक काम करता हूँ यार, इसको क्लोज विंडो करता हूँ। क्लोज विंडो मैंने फाइंडर में कर दिया गलती से, कोई बात नहीं। मैं यहाँ पर क्लोज प्रोजेक्ट करता हूँ। कहाँ हो तुम? क्लोज विंडो, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा कि फाइंडर में आकर बेसिकली मैं दूसरे मॉनिटर में इसको ले जाकर ड्रैग कर रहा हूँ। आप खोल लेना यार इस फोल्डर को, वी एस कोड में फोल्डर खोलना तो सभी को आता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, गो लाइव करेंगे। गो लाइव करके देखेंगे कि क्या वो चीज़ थी जो हमने बनाई थी। काफ़ी बढ़िया चीज़ हमने बनाई थी और हमने यहाँ पर टाइप जे एस का भी इस्तेमाल किया था। काफ़ी अच्छी लग रही थी वेबसाइट हमारी, लेकिन टाइम की कमी को मद्देनज़र रखते हुए हमने इस वेबसाइट में बहुत ज़्यादा काम नहीं किया था। हमने बाय the way इस वेबसाइट को Hostinger पे होस्ट भी किया था। तो अगर आप लोग होस्ट करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट को तो Hostinger ने एक बहुत बढ़िया डील दे रखी है। आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को जो है यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट प्रीवियस वीडियो में भी ये डील के बारे में मैंने आपको बताया था, बट आप लोग अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर Hostinger में होस्टिंग करते हो तो आप लोगों को एक बहुत अच्छी डील मिलती है। और मेरे हिसाब से, अ, Hostinger एक बहुत ही रिलायबल और one of the cheapest hostings है आउट there, और, अ, काफ़ी प्रोफेशनल है, काफ़ी मैं यूज़ कर रहा हूँ टाइम से, आप देख सकते हो यहाँ पर। और यहाँ पर आप लोग यहाँ पर ये देखो कि मैंने Harry's dev portfolio dot in नाम का एक डोमेन जो कि मुझे फ्री मिला था Hostinger के प्लान के साथ, उसको खरीदा था और उस पर इस वेबसाइट को होस्ट भी किया हुआ है। तो बहुत ही आसान है ये सब करना and I strongly recommend Hostinger अगर आप लोग अपनी वेबसाइट को होस्ट करना चाहते हो तो, क्योंकि नंबर वन सस्ता है एंड नंबर टू काफ़ी प्रोफेशनल है। यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनी है, वहाँ की बड़ी बड़ी कंपनीज यूज़ करती हैं Hostinger को, तो काफ़ी रिलायबल है, ठीक है। अब आ जाते हैं मुद्दे की बात पर। सबसे पहली जो मुझे शिकायत मिली काइंड ऑफ आप लोगों से वो थी कि यार ये रिस्पॉन्सिव नहीं है यार, इसको रिस्पॉन्सिव तो बनाओ, रिस्पॉन्सिव ही नहीं बनाया तो क्या फ़ायदा। तो सबसे पहले तो इसको मैं रिस्पॉन्सिव बनाने पे काम करने वाला हूँ, ठीक है। और रिस्पॉन्सिव इसका ना होना जो है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट इसलिए भी कर रहा था क्योंकि जब भी कोई इसको मोबाइल में खोलेगा Harry's dev portfolio dot in को, तो सबसे पहले वो अगर हैरी हायर होने गया है एज अ वेब डेवलपर, सबसे पहले रिजेक्ट कर देगा, कहेगा यार कि आपका अपना डेव पोर्टफोलियो रिस्पॉन्सिव नहीं है, आप क्या मेरी कंपनी में आकर काम करोगे? अच्छा ठीक है। तो मैंने ये काम आप लोगों को दिया था कि आप रिस्पॉन्सिव बनाएं इसको, बट आप में से कई लोगों ने मुझे बोला कि आप प्लीज़ इसको रिस्पॉन्सिव बनाएं, तो हम लोग बनाते हैं रिस्पॉन्सिव इस चीज़ को, ठीक है। तो सबसे पहला काम जो मैं करूँगा वो होने वाला है कि इसको ओवरऑल काफ़ी प्रोफेशनल बनाऊंगा और मैं नेक्स्ट जे एस का यूज़ करूँगा, React का यूज़ करूँगा इसमें। बट उससे भी पहले इसको रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए हम एक चीज़ कर सकते हैं कि एक मीडिया क्वेरी लिख सकते हैं। हम मीडिया क्वेरी लिख सकते हैं, कुछ ऐसा कह सकते हैं कि मैं एक काम करता हूँ, एक्सटेंशंस में जाता हूँ और CSS स्निपेट्स यहाँ पर देखता हूँ कि यार कोई मुझे CSS के स्निपेट्स, हाँ ठीक है, CSS स्निपेट्स नाम से एक मुझे एक्सटेंशन मिली है और मुझे पता है कि यहाँ पर काफ़ी बढ़िया बढ़िया स्निपेट्स हैं और एम ई डी से मीडिया क्वेरी लग जाती है, तो मैं एम ई डी करके एक मीडिया क्वेरी लगाने वाला हूँ और यहाँ पर मैं लिखूँगा रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन, ठीक है। इनफैक्ट मैं यहाँ पर एम ई डी के नाम से मीडिया क्वेरी लगाऊंगा और मैं मैक्स विड्थ, मान लो मैं बैकग्राउंड कर देता हूँ इसका बैकग्राउंड कलर रेड, ठीक है। और मैं एक चीज़ और करना चाहता हूँ, पता है वो क्या है? वो ये है कि ये वाली जो स्क्रीन है मेरी वो मैं डेस्कटॉप टू में डालना चाहता हूँ और ये वाली स्क्रीन यहाँ पर आ गई मेरी, ठीक है। तो मैंने बैकग्राउंड कलर को रेड किया, ये क्या हुआ? Expected C S S selector, okay. तो बैकग्राउंड कलर किस चीज़ का? रेड, बॉडी का, ठीक है। तो बॉडी का बैकग्राउंड कलर रेड चाहिए मुझे। तो मैंने अगर इसको ऐसे किया तो ये देखो बैकग्राउंड कलर रेड आ गया जैसे ही तीन सौ हिट हुई तो। लेकिन यहाँ पर ये जो हमारी वेबसाइट है वो कितने से बिगड़ने लग गई है, मेरे हिसाब से ये बिगड़ने लग गई है आ, जैसे ही हम 2000 रीच करते हैं बिगड़ने लग गई। तो 2000 से जैसे ही ये हम इस साइड आएंगे तो मैं यहाँ पर 2000 पे लगाऊंगा एक मीडिया क्वेरी और मैं कहूँगा जैसे ही 2000 हिट हो, हम चाहते हैं सबसे पहले तो कि ये जो इमेजेस हैं, ये जो राइट सिलेक्शन था हमारा और हमारा यहाँ पर फर्स्ट सेक्शन के अंदर लेफ्ट सिलेक्शन था, हमने इसको फ्लेक्स बॉक्स बनाया हुआ था, हम फ्लेक्स रैप को फ्लेक्स रैप को रैप करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि ये रैप हो रहा है कि नहीं। हाँ, ये रैप तो हो जाएगा, बट the problem is कि आ, नीचे जो है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो उसे भी हमें फिक्स करना है। तो मैं कुछ और सुझाव लगाता हूँ इसको करने का। फ्लेक्स रैप रहने देते हैं, मैं क्यों ना फ्लेक्स डायरेक्शन ही चेंज कर दूंगा, मैं इसकी फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम रिवर्स कर दूँ तो ये हमें कुछ ऐसे देखने को मिलेगा। And in my opinion this is looking pretty good, ठीक है। तो अगर मैं इसको फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम रिवर्स कर दूँ फर्स्ट सेक्शन के, तो ये काफ़ी सही रहेगा। तो यही करते हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे पहला काम जो करने वाला हूँ वो ये करने वाला हूँ कि फर्स्ट सेक्शन का जो फ्लेक्स डायरेक्शन है उसे column reverse, flex direction column reverse. और आप देखो यहाँ पर बड़ी स्क्रीन पर ऐसे, छोटी स्क्रीन पर ऐसे, क्या बात है यार, क्या बात है, काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये चीज़ क्रिएट कर रही है, और ये चीज़ फिक्स करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो टाइमलाइन है हमारा, इसको हम कैसे ठीक करेंगे। तो ये जो वर्टिकल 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 मैंने डाले हुए हैं बॉक्स के अंदर इस तरह से, हमें इनका कुछ करना पड़ेगा यार। तो या तो हम इनको ब्रेक डाउन कर दें अलग अलग बॉक्सेस के हिसाब से, या फिर अगर मैं यहाँ पर फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम करूँगा, I know कि ये काम नहीं करेगा, बस मैं करके देख रहा हूँ। And this is how I typically plan my applications, ठीक है। अगर मैं फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम करूँ तो ये कुछ ऐसे दिख रहा है, and I know it's not looking good. मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, जो रेड कलर का बैकग्राउंड है इसको हटाता हूँ, मुझे थोड़ा सा अनॉय कर रहा है, ठीक है। इनफैक्ट कमेंट आउट करता हूँ, और इसको मैं ऐसे करूँगा अगर, और इसको मैं फ्लेक्स डायरेक्शन को अगर मैं यहाँ पर बॉक्स की कॉलम करूँगा, फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम करूँगा या कॉलम कॉलम ही करूँगा, ऑब्वियसली कॉलम रिवर्स नहीं करूँगा। अगर मैं इसकी फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम करूँगा, नीचे आऊँगा, तो ये देखो ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो वर्टिकल के अंदर क्या था कि एक तो developer dot P N G थी, फिर उसी के साथ साथ यहाँ पर एक टाइटल था, फिर डिस्क्रिप्शन था, ठीक है। तो क्यों ना मैं वर्टिकल को एक अच्छी हाइट दे दूँ। अगर मैं इसकी हाइट को बढ़ा दूँ, okay so it is working actually. इसकी हाइट बढ़ा के मुझे काफ़ी सही चीज़ लग रहा है कि ये सही चीज़ में कन्वर्ट हो सकती है। बट क्या मैंने बॉक्स की एक हाइट दे रखी है? येस, मैंने बॉक्स को एक हाइट दे रखी है, I guess height two pixel दे रखी है मैंने बॉक्स को। और what I have done so far, okay, तो यहाँ पर ये है एक, एक बॉक्स, ये है एक बॉक्स, ये एक बॉक्स। हमें इस वर्टिकल बॉक्स की हाइट को बढ़ाना है बेसिकली। सबसे पहले तो ये फुटर पता नहीं क्यों ऊपर आ गया, तो फुटर को मैं क्या करूँगा, कमेंट आउट कर दूंगा। फुटर को देखा जाएगा, इनफैक्ट फुटर को कमेंट आउट भी नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा फुटर को भाई साहब कर दो, फुटर को डिस्प्ले कर दो नन, ठीक है, देखा जाएगा बाद में। अभी यहाँ पर ये बिल्कुल ठीक ठीक दिख रहा है, बस ये वर्क एक्सपीरियंस में मैंने अपने बॉक्स की जो फ्लेक्स डायरेक्शन थी, फ्लेक्स डायरेक्शन इसको कॉलम कर दिया था, और जैसे ही मैंने इसको कॉलम किया था ये थोड़ा बहुत ठीक होना शुरू हुआ था। फिर मैं गिवन बॉक्स को फिक्स करूँगा बेसिकली, ठीक है। तो ये जो वर्टिकल है इसकी हाइट 93 पिक्सल दी गई थी, इसकी हाइट मैं हटा दूंगा, और या फिर अगर मैं इसकी हाइट को थोड़ा बढ़ा भी दूँ या ऑटो भी कर दूँ तो भी शायद ये थोड़ा बेटर हो जाएगा। तो मैं अगर इसकी हाइट को ऑटो कर दूँ, ठीक है, या अनसेट कर दूँ हाइट को, तो मैं हाइट को अनसेट कर सकता हूँ। तो मैं वर्टिकल में ये, मैं ये वाला जो मेरा सेलेक्टर है इसमें हाइट को अनसेट कर दूंगा। तो ये करके देखते हैं सबसे पहले। तो मैं कहूँगा यार ये जो है ना इसमें हाइट को कर दो अनसेट, ठीक है। और अभी यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं, हाइट अनसेट नहीं हुई क्या? फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम भी करना पड़ेगा। कहाँ पर करना पड़ेगा? सेकंड सेक्शन बॉक्स में करना पड़ेगा। बॉक्स में फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ठीक है, फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम करना पड़ेगा। और अभी आप यहाँ पर देख सकते हो एक हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार तो आ गया है जिसको हम फिक्स कर लेंगे बाद में, बट ये थोड़ा बहुत यहाँ पर सुधर गया है। अब ये जो वर्टिकल टाइटल है, वर्टिकल टाइटल में हमें क्या करना होगा, इसकी जो टॉप है इसी के साथ साथ हमें एक लेफ्ट भी देना पड़ेगा। लेटेस्ट से मैंने 47 पिक्सल दे दिया, ठीक है, 45 पिक्सल काफ़ी बढ़िया, काफ़ी बेहतरीन, 45 पिक्सल इस काफ़ी बेहतरीन, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखो 45 पिक्सल काफ़ी बेहतरीन लग रहा है, ठीक है। तो मैं टॉप के साथ साथ वर्टिकल टाइटल में लेफ्ट भी दे दूंगा 45 पिक्सल, और उसी के साथ साथ यहाँ पर, उप्स, उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं क्या क्यों ना मैं वर्टिकल टाइटल और वर्टिकल डिस्क्रिप्शन दोनों में ही लेफ्ट 45 पिक्सल दे दूँ। हाँ, तो वर्टिकल टाइटल और वर्टिकल डिस्क्रिप्शन दोनों में हमें लेफ्ट देना पड़ेगा। तो वर्टिकल टाइटल और वर्टिकल डिस्क्रिप्शन, तो vertical title dot vertical title और डॉट वर्टिकल DESC में हमें लेफ्ट देना पड़ेगा 45 pixels, and I think this should work, and yes it works and it is looking amazing. और ये जो लाइन है हमारी, ये लाइन जो बॉक्स में ये लाइन आ रही है कहाँ से आ रही है ये भी मुझे देखना पड़ेगा। यार एक तो इतनी सारी ऐप्स मैं कोड करता हूँ, मैं भूल जाता हूँ कि यार क्या चीज़ कब बनाई गई थी। अब इसकी विड्थ 77 वी डब्ल्यू थी, 77 वी डब्ल्यू थी इसकी विड्थ, तो नॉट श्योर कि ऐसे पूरा विड्थ क्यों ले रहा है, बट I think अगर मैं इसकी विड्थ को हटा दूँ उसके बाद भी ये काफ़ी चौड़ा है। तो मैंने जो बॉक्स है उसकी विड्थ को काफ़ी ज़्यादा दिया हुआ है, हाइट को दिया हुआ है, मार्जिन एक्चुअली मैंने लगाई हुई है इसमें, टॉप बॉटम की डिस्प्ले फ्लेक्स दिया हुआ है। ओके, तो ये लाइन इतनी चौड़ी क्यों हो रही है ये मुझे यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो ये जो बॉक्स है इसमें बैकग्राउंड वाइट दिया हुआ है, इसकी विड्थ दी हुई है, इसकी हाइट दी हुई है। मैं यहाँ पर इसकी विड्थ को कम करूँगा और फिफ्टी वी डब्ल्यू करूँगा, सिर्फ fifty V W, fifty V W, सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी वी डब्ल्यू। अभी यहाँ पर ये कह रहा है कि specifies the width of content area, fifty V W कर देंगे हम इसकी विड्थ को, ठीक है। तो इस तरह से फिफ्टी वी डब्ल्यू इसको मैं कर दूंगा और uh, यहाँ पर मैं फिफ्टी वी डब्ल्यू कर दूंगा, fifty V W width, fifty V W. हाँ, काफ़ी बढ़िया दिख रहा है यार, अभी ये मुझे काफ़ी सही दिख रहा है। अब एक चीज़ मुझे जो खटक रही है ना वो है इसका नैव बार। तो नैव बार में हम क्या करेंगे, जब ये ऐसे आएगा ना तो ये जो होम अबाउट ये जो चीज़ है हमारी, इसको एक तो हमारा लेफ्ट था एक राइट था, ठीक है, और ये था नैव एक फ्लेक्स बॉक्स, तो नैव की फ्लेक्स डायरेक्शन को हम कॉलम कर देंगे, फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ठीक है, कुछ इस तरह से। और ये अभी भी बहुत ज़्यादा विड्थ ले रहा है I guess, तो ये भी देखना पड़ेगा क्यों ले रहा है इतनी ज़्यादा विड्थ। तो नैव है मेरा, नैव के अंदर सब कुछ सेंटर नहीं है, तो मैं जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करूँगा, अलाइन आइटम सेंटर करूँगा, ठीक है। Justify content center, align item center, और उसी के साथ साथ ये लेफ़्ट है, ये राइट है। अभी भी ये सेंटर में आई नहीं I guess. मैं देखता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है कि ये सेंटर में नहीं आए, या तो इसमें मैंने विड्थ वगैरह सेट कर रखी है हेडर पे, हेडर पे कोई विड्थ सेट नहीं की है। लेफ़्ट पे क्या कोई विड्थ सेट की है? नहीं, लेफ़्ट पे भी मैंने कोई विड्थ सेट नहीं की है। क्या मैंने राइट पे विड्थ सेट की है? नहीं, राइट पे भी मैंने कोई विड्थ सेट नहीं की है। मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले ये काम कर लेता हूँ, जो मेरा नैव है उसमें फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम कर लेता हूँ। तो नैव में फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम सबसे पहला काम जो हम करने वाले हैं, तो नैव फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, ठीक है, ये मैंने किया और मैं इसको ऐसे करते करते ही देखो ऐसे मैंने कर दिया, ठीक है। रीलोड कर लेता हूँ इस पेज को और ये हमारी ऐसे ऐप दिख रही थी, ठीक है। और ये एक्चुअली चेंज क्यों हो गई है? मैंने मीडिया क्वेरी जो है उस पर किया था ये सारा काम, 2000 पिक्सल पर किया था। ये इसको क्या हुआ मैं देखता हूँ यहाँ पर इंस्पेक्ट करके। तो हमारी विड्थ अगर 2000 से ज़्यादा है तो, तो ये ऐसे दिखा रहा है, लेकिन जैसे ही कम होते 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 ये आएगी तो ये देखो ऐसी हो जाएगी और फ़ोन में ये ऐसी दिखेगी, विच इज़ फाइन. तो मैं देखता हूँ कि आईफोन में कैसी दिख रही है। आईफोन में ये ऐसी दिख रही है, which is a problem, obviously it's a problem, हम इसको फिक्स करेंगे। बट यहाँ पर 375 आईपैड, आईपैड, आईपैड में देखता हूँ कहाँ गया आईपैड। आईपैड में भी ऐसी दिख रही है। तो मैं एक काम करता हूँ, क्यों ना मैं यहाँ पर जो मैंने कंस्ट्रेंट लगाया हुआ है इसको मैं 800 कर दूँ, ठीक है, ताकि आईपैड से नीचे जो है ये फ़ोन वाली अपनी सिचुएशन में आ जाए पूरी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो आईपैड एयर में ऐसी दिख रही है और आईपैड एयर में भी अच्छी नहीं दिख रही है, आईपैड एयर में अच्छी नहीं दिख रही है। तो यार एक्चुअली ये जो 2000 की वैल्यू थी ये बिल्कुल ठीक थी। अभी मुझे यहाँ पर करना क्या है कि जैसे ये 2000 की वैल्यू के नीचे आए, मैं चाहता हूँ ये विड्थ अपनी जो है वो पूरी ले ले, ठीक है। तो इसको पूरी विड्थ लेने के लिए या इसको पूरी विड्थ दिलवाने के लिए मुझे क्या करना होगा, मैं इंस्पेक्ट करूँगा इसको और यहाँ पर जो फर्स्ट सेक्शन है, लेफ्ट सेक्शन है, इसमें या तो मैंने पैडिंग दी है या मार्जिन दी है, कुछ ना कुछ दिया है। राइट सिलेक्शन विड्थ इसकी थर्टी परसेंट है, तो इसकी विड्थ को हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है, इसकी विड्थ को बढ़ाया जा सकता है।
और इसकी विड्थ को अगर मैं बढ़ाऊंगा तो ये कुछ ऐसा लग दिखेगा, बट I think मुझे लेफ्ट सेक्शन की विड्थ नहीं, मुझे राइट सेक्शन पे काम करना चाहिए। ये राइट सेक्शन जो है लेफ्ट सेक्शन पे काम करना चाहिए, सॉरी, जिसमें टेक्स्ट है। और लेफ्ट सेक्शन की विड्थ को अगर मैं बढ़ाऊँ तो थोड़ी सी चीज़ें डिस्टॉर्टेड हो जा रही हैं। तो मैं देखता हूँ यहाँ पर की प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो ये लेफ्ट सेक्शन है, इसकी विड्थ मैंने थर्टी परसेंट दी हुई है और ये मेरा राइट सेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक डिव दिया हुआ है, स्पैन एलिमेंट दिया हुआ है, ठीक है। मेन, क्या मैंने मेन में कुछ पैडिंग दी है? नहीं, मैंने ये मार्जिन they रखी है, ये मैंने टॉप बॉटम में दे रखी है। ये जो स्पेसिंग है ये कहाँ से आ रही है बस ये देखना चाहता हूँ, और एक बार मुझे ये पता चल गया तो we should be good to go. तो ये जो विड्थ है इसकी अगर मैं बढ़ा दूँ, फर्स्ट सेक्शन के अंदर के डिव में मैंने डाली हुई है, फर्स्ट सेक्शन के अंदर दोनों में आ रही है विड्थ, तो मैं अगर इसकी विड्थ को सिर्फ लेफ्ट सेक्शन के विड्थ को कर दूँ से फोर्टी फाइव परसेंट और मैं इसको बढ़ाऊँ थोड़ा बहुत, और मैं ये जो यहाँ पर विड्थ आ रही है इसको मैं ख़त्म कर दूँ और इसको मैं थोड़ा सा बढ़ाऊँ अगर, तो ये लेफ़्ट की तरफ को भाग रहा है। वाई सो ये लेफ़्ट की तरफ को क्यों भाग रहा है ये भी हमें देखना पड़ेगा। माय नेम इज़ हैरी किया मैंने, I am a passionate ये किया, ठीक है। तो मैं एक चीज़ कर सकता हूँ, लेफ्ट सेक्शन के अंदर मैं डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है, फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम और justify content center, align item center, ये मैं ऐसे कर सकता हूँ, ठीक है। विड्थ मैं थोड़ी और बढ़ा सकता हूँ इसकी। विड्थ बढ़ाने से बाय the way कुछ ज़्यादा हो नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैंने माई नेम इज़ लिखा है, फिर उसके बाद एक स्पैन लेके मैंने हैरी लिखा है, तो ये नीचे वो कॉलम की तरफ भाग रहा है, ठीक है। Okay, and I am a passionate video editor. तो मैं एक काम करूँगा, ये जो माई नेम इज़ मैंने लिखा हुआ है ना, ये एक डिव के अंदर डाल दूंगा। अ, तो ये काम मैं भी करता हूँ। तो ये जो हाई माई नेम इज़ लिखा हुआ है इसको मैं डिव के अंदर डाल दूंगा। हाई माई नेम इज़, इसको एक डिव के अंदर मैं डालूंगा, इसको मैं कट करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। ओके, तो अभी ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। अगर मैं चाहूँ तो इसके फॉन्ट साइज़ को भी बढ़ा सकता हूँ, ठीक है, इसके फॉन्ट साइज़ को भी बढ़ाया जा सकता है। तो मैं रीलोड करूँ अगर अभी यहाँ पर, तो ये कुछ इस तरह से आ रहा है, आप देख सकते हो। और right click inspect, left section के टॉप बॉटम में थोड़ी सी मैं मार्जिन देना चाहूँगा, सिर्फ टॉप बॉटम में। अभी ये कुछ इस तरह से आ रहा है जैसे आप देख रहे हो। आ, इसको मैं चाहता हूँ कि ये पूरी विड्थ ले ले अपनी, एटलीस्ट फ़ोन में तो पूरी विड्थ ले ले, ठीक है। तो लेफ्ट सेक्शन के लिए हम क्या करेंगे, लेफ्ट सेक्शन के लिए थोड़ी सी CSS लिखेंगे। तो मैं CSS वाले सेक्शन में आऊँगा अपनी मीडिया क्वेरी के अंदर, मैं कहूँगा यार देखो लेफ्ट सेक्शन की जो विड्थ है ना उसको हंड्रेड परसेंट कर दो, ठीक है, पूरी विड्थ ले ले वो, और उसको, उसकी डिस्प्ले को कर दो फ्लेक्स, ठीक है, और फ्लेक्स डायरेक्शन को कर दो कॉलम, ठीक है, और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर और अलाइन आइटम्स सेंटर, ये दोनों कर दो। और यहाँ पर आप देख सकते हो बड़े स्क्रीन पर तो ये अच्छा दिख ही रहा है, छोटे स्क्रीन पे कुछ ऐसा दिख रहा है, आप देख सकते हो छोटे स्क्रीन पे कुछ ऐसा दिख रहा है, थोड़ा सा भाग रहा है। I am a passionate and I am a passionate video editor भाग रहा है, तो मैं and I am a passionate के साथ ही कर देता हूँ वीडियो एडिटर को, वरना ये दोबारा भागेगा। तो ये जो अलाइन आइटम सेंटर मैंने लिखा हुआ था इसको मैं हटा देता हूँ, और अभी यहाँ पर इसको मैं रीलोड करता हूँ और देखो ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये जो विड्थ है ना हमारी, ये इसने बिल्कुल भी असर नहीं लिया, तो या तो मैं इसको इम्पोर्टेंट कर दूँ, ठीक है, तो मैं इसको इम्पोर्टेंट कर दूंगा तो इसको विड्थ मिल जाएगी पूरी लेफ्ट सेक्शन को, ठीक है। और मैं लेफ्ट सेक्शन को विड्थ हंड्रेड परसेंट दिलवा कर display flex justify center align item center कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं अलाइन आइटम जो है वो सेंटर दे देता हूँ, अलाइन आइटम सेंटर, और इसको इम्पोर्टेंट। अभी देखता हूँ कि ये कैसा दिखाई दे रहा है। अब सब कुछ ठीक दिख रहा है एक्सेप्ट द फैक्ट कि ये इमेज जो है फ़ोन में अच्छी मुझे बिल्कुल नहीं दिख रही है। तो मैं इसको ठीक करने के लिए क्या करूँगा कि जो राइट सिलेक्शन है मेरा, जो मेरा राइट सिलेक्शन है उसकी विड्थ को मैं मे बी फिफ्टी परसेंट करूँगा, ठीक है। राइट सिलेक्शन की विड्थ को फिफ्टी परसेंट नहीं तो मैं इसको कम से कम, कम से कम कुछ नहीं तो मैं सेवेंटी टू परसेंट तो करूँगा ही। तो राइट सिलेक्शन के अंदर की जो विड्थ है, राइट सिलेक्शन के अंदर की जो विड्थ है, कहाँ गए तुम, right selection dot right selection के अंदर की जो विड्थ है उसको सेवेंटी टू परसेंट, ठीक है। तो इसको मैं रीलोड करूं अगर तो ये काम नहीं करेगा, मुझे इम्पोर्टेंट लगाना पड़ेगा, क्योंकि CSS का रूल होता है कि अगर कोई भी, अ, अच्छे से टारगेट की गई है एलिमेंट को, जो फर्स्ट सेक्शन डिव करके जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टारगेटिंग है वो असर करती है, और अगर डायरेक्टली आपने इस तरह से टारगेट किया है तो वो प्रायोरिटी नहीं लेती है इसके सामने। बट यहाँ पर आप देख सकते हो सब कुछ सही सही दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे एक प्रॉब्लम है इससे, और प्रॉब्लम ये है कि शायद मुझे इसको परसेंटेज में नहीं देना चाहिए, मुझे इसको एक पिक्सल वैल्यू देनी चाहिए। पिक्सल वैल्यू देने का फ़ायदा ये होगा कि जब मैं इसको बड़ा करूँगा तो ये रेडिकुलस सी विड्थ नहीं लेगा, ठीक है, ये मुझे एक फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखो ये ऐसे ऐसे हो गया है, देखो बिल्कुल ऐसे हो गया, ठीक है। तो मैं इसको 721 पिक्सल ही कर देता हूँ, 721 पिक्सल, ठीक है। और हाँ यार ये काफ़ी सही दिख रहा है। अभी इसको बड़ा किया, ये ऐसा हुआ, छोटा किया, ये छोटी स्क्रीन्स पर ऐसा हो गया, ठीक है। तो डाउनलोड रिज्यूमे, विजिट गिटहब, देखते हैं आईफोन एक्स आर में कैसा दिख रहा है। आईफोन एक्स आर में बहुत बढ़िया नहीं दिख रहा है, मे बी मुझे फ़ोन्स में ही जो डिस्टेंस है थोड़ी कम करनी पड़ेगी, बट ये सब बिल्कुल सही दिख रहा है। आईफोन में अगर हम ट्वेल्व प्रो में देखें, ट्वेल्व प्रो में भी ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो वो भी हमें देखना पड़ेगा कि कैसे हम इसे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको फिट टू विंडो कर देता हूँ या इसको हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ एक बार, और ये हाँ प्रॉब्लम्स तो दे रहा है, ठीक है। तो हम वापस से रिस्पॉन्सिव में आ जाते हैं, रीलोड करते हैं, ठीक है, इसको फिट कर देते हैं यहाँ पर। अब एक्चुअली क्या है ना कि जो मेरा मॉनिटर है उसकी विड्थ नाइनटीन ट्वेंटी है, तो मैं क्या करूँगा कि जो मेरी मीडिया क्वेरी है ना इसको थोड़ा सा कम करूँगा, और मैं कोशिश करूँगा कि जो मेरी मीडिया क्वेरी है ये ज़्यादा से ज़्यादा डिवाइसेस को टारगेट करने में सफल हो पाए। तो अगर मैं इसको वन फोर डबल ज़ीरो करूँ, हाँ ठीक है, वन फोर डबल ज़ीरो पे ये बिल्कुल सही दिख रहा है, एक्सेप्ट द फैक्ट कि ये मुझे डिस्टेंस थोड़ी कम करनी पड़ेगी। तो मैं एक काम करता हूँ कि एक मीडिया क्वेरी लगाता हूँ वन फोर डबल ज़ीरो पर, जहाँ पर मैं इस डिस्टेंस को कम कर दूँगा। तो अगर मैं यहाँ पर ये जो वर्टिकल है, यहाँ पर जो मैं डिस्टेंसेस ले रहा हूँ, मार्जिन मैं वन ट्वेंटी की ले रहा हूँ, तो ये जो वन ट्वेंटी की मैं लेके चल रहा हूँ मार्जिन, इसको अगर मैं कम कर दूँ, नाइन्टी कर दूँ, तो ये नाइन्टी भी चल जाएगी, ठीक है। क्या ये बड़ी स्क्रीन पे भी चलेगी? नहीं, बड़ी स्क्रीन पर नहीं चलेगी, बट नाइन्टी पिक्सल, या फिर मैं अगर इसको वी डब्ल्यू के फॉर्म में करूँ, मैं कहूँ कि यार इसको टेन वी डब्ल्यू कर दो, या maybe even less six V W, तो ये काफ़ी रिस्पॉन्सिव होगा। तो मैं इसको सिक्स वी डब्ल्यू कर दूंगा। Second section vertical, second section vertical, second section vertical में जो मार्जिन ये है इसको सिक्स वी डब्ल्यू करना है, क्योंकि सिक्स वी डब्ल्यू करने से ना ये ऑटोमेटिकली काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिव बन जाएगा। और फिर इसके बाद जब ये ऐसे हो जाएगा तो आप देख सकते हो कि ये फ़ोन्स वगैरह में ऐसे आ जाएगा, और ये देख, देख ही सकते हो आप कि ये काफ़ी बढ़िया दिख ही रहा है अब यहाँ पर, ठीक है। अब इसको ना मैं सेंटर भी करना चाहूँगा, इसको सेंटर भी मैं करना चाहूँगा सेकंड सेक्शन के अंदर के कंटेंट को। तो अगर मैं यहाँ पर कुछ ऐसा करूँ कि इसको एक फ्लेक्स बॉक्स बनाऊँ, डिस्प्ले फ्लेक्स करूँ और फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम करूँ और justify content center, align item center करूँ। जस्टिफाई कंटेंट नहीं करता हूँ सेंटर, अलाइन आइटम सेंटर करूँ तो ये काफ़ी सही दिख रहा है, ठीक है। तो सेकंड सेक्शन के अंदर हमें ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ कॉपी करनी होगी, ठीक है। सो फ़ोन में जब मीडिया क्वेरी चल रही है तो सेकंड सेक्शन के अंदर हमें ये सब कॉपी करना होगा। फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर देता हूँ और इसको हटाता हूँ, और ये सब चीज़ें तो ऑलरेडी थी, हाइट वगैरह, सिर्फ डिस्प्ले फ्लेक्स ही मैंने लगाया है यहाँ पर। तो मैं रीलोड करूँगा तो आप देखो ये ऐसे दिख रहा है, और यहाँ पर चीज़ें अभी बहुत क्लीन दिख रही हैं यार, आप देख सकते हो कि ये रिस्पॉन्सिव हो चुकी है। तो इसको मैंने रिस्पॉन्सिव तो बना दिया है और ये अच्छी भी दिख रही है। क्या ये आईफोन एक्स आर में अच्छी दिख रही है अभी भी? नहीं, अभी भी नहीं दिख रही है आईफोन एक्स आर में अच्छी। तो इसको आईफोन एक्स आर में अच्छा दिखाने के लिए मुझे क्या करना होगा, एक तो ये जो इमेज है ना, इसकी थोड़ी सी जो विड्थ है वो मुझे कम करनी होगी। तो अगर मैं इसकी विड्थ को भी कम करूँ ना, तब भी ये प्रॉब्लम दे रहा है मुझे। तो यहाँ पर हम बॉडी पे लगाएंगे मिन विड्थ फिट कंटेंट, ठीक है। तो बॉडी पर लगाएंगे मिन विड्थ फिट कंटेंट, जिससे कि क्या होगा ना कि यहाँ पर ये पूरा का पूरा कंटेंट जो है ले लेगी बॉडी हमारी, ठीक है। अभी देखो ये कुछ इस तरह से दिखाई पड़ रही है, and I think this is looking just fine. एक लेवल के बाद मैं इस इमेज को और छोटा करना चाहूँगा, तो मे बी मैं 406 की एक मीडिया क्वेरी लगाऊंगा और मैं कहूँगा यार ये जो राइट सिलेक्शन है ना, इसकी विड्थ को 721 पिक्सल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको छोटा करो, बिल्कुल एकदम छोटा कर दो इसको, ठीक है, एकदम छोटा कर दो इसको, इसकी विड्थ को इतनी ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड ऑल्सो यहाँ पर लेफ्ट सिलेक्शन में I guess हमने अलाइन आइटम जो सेंटर किया हुआ है वो भी करने की ज़रूरत नहीं है। सो या हमारी वेबसाइट अभी काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिव हो गई है। अब मैं इसको जल्दी से एक React प्रोजेक्ट के अंदर डालने वाला हूँ और उसको मैं बनाऊंगा नेक्स्ट जेएस की सहायता से। तो इसको एक React प्रोजेक्ट में डालेंगे। बट अगर आप लोग को 390 पर एक और मीडिया क्वेरी लगानी है, 400 पर एक और मीडिया क्वेरी लगाकर इस इमेज को थोड़ा सा ठीक करना है, तो feel free to do that, ठीक है, अगर आप करना चाहते हो तो। अगर आप कुछ ऐसा करना चाहते हो कि यार इसकी विड्थ को थोड़ा ऐसा कर दो और ये जो डिव है राइट सिलेक्शन वाली, इसमें अगर आप मार्जिन ऑटो डिस्प्ले ब्लॉक और, और मैं सिंपली यहाँ पर जो राइट सिलेक्शन है इसको डिस्प्ले कर दूंगा फ्लेक्स, और यहाँ पर इसकी जो विड्थ है उसको मैं भी कर दूंगा 20%, ठीक है। इनफैक्ट इसके अंदर की इमेज को करना है ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट। तो ये जो इमेज है इसकी विड्थ को थोड़ा कम करके और इसको डिस्प्ले फ्लेक्स करना है और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करना है, ठीक है। तो राइट सिलेक्शन को डिस्प्ले फ्लेक्स और राइट सिलेक्शन को मैं यहीं पर करता हूँ ना, डिस्प्ले फ्लेक्स करता हूँ, डिस्प्ले फ्लेक्स करूँगा और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करूँगा और एक और मीडिया क्वेरी लगाऊंगा जिसमें मैं ये कहूँगा कि यार अगर 400 से या फिर 500 से नीचे हो जाए अगर ये, या फिर मैं तो कहूँगा 800 से भी नीचे हो जाए अगर ये, तो इसकी विड्थ को थोड़ा कम किया जाए। ये इमेज कुछ ज़्यादा ही बड़ी दिख रही है मुझे, ठीक है। तो इस इमेज को हम टारगेट कर सकते हैं dot right selection, dot right selection I M G करके। आप चाहो तो दूसरे मीडिया क्वेरी लगा सकते हो, मैं इसी मीडिया क्वेरी में लगाकर इसको कर रहा हूँ। और मैं इसकी विड्थ को कर दूंगा let us से 45%। Let's see कि कितना यहाँ पर मुझे इसको करना चाहिए। आप चाहो तो बड़ा भी कर सकते हो इसको, ठीक है। और आप चाहो तो इसको कुछ ऐसा भी बना सकते हो जैसे वी डब्ल्यू के हिसाब से मैंने 45 वी डब्ल्यू कर दिया, जैसे छोटा करूँगा वैसे वैसे ही होता जाएगा। तो 45 वी डब्ल्यू भी आप लोग कर सकते हो, मैं इसको वी डब्ल्यू ही कर देता हूँ। और अगर आप चाहते हो मार्जिन देना तो आप मार्जिन भी दे सकते हो टॉप से। तो अगर आप मार्जिन टॉप देना चाहते हो थोड़ी सी, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ी ठीक लगने वाली है, तो मार्जिन टॉप 100 पिक्सल आप दे सकते हो, ठीक है। 100 पिक्सल दे देता हूँ। 100 पिक्सल अगर आपको ज़्यादा लग रही है तो आप थोड़ी और कम दे सकते हो, या अगर आपको सिर्फ मार्जिन बॉटम में देनी है तो आप मार्जिन बॉटम दे सकते हो। मार्जिन बॉटम मे बी इसको मैं ऐसे करता हूँ पहले, मार्जिन बॉटम 73 पिक्सल्स मान लेते हैं, ठीक है। मार्जिन बॉटम 73 पिक्सल्स। तो इस तरह से जो है आप अपनी वेबसाइट को रिस्पॉन्सिव बना सकते हो। ये वेबसाइट रिस्पॉन्सिव बन चुकी है। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें JavaScript की सहायता से की जा सकती है जो कि मैंने नहीं करी है, बट मैंने आप लोगों को एक बेस लेवल पे बता दिया कि रिस्पॉन्सिवनेस कैसे ऐड करनी है आप लोगों को अपनी वेबसाइट में, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि जो आइकन्स है ना ये थोड़े हिल गए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर ये आइकन्स हिल गए हैं। तो ये जो यहाँ पर वर्टिकल है ना, मुझे इसको थोड़ा ठीक करना पड़ेगा भाई, क्योंकि ये मुझे नीचे गिराना पड़ेगा थोड़ा सा, क्योंकि फेसबुक यहाँ पर है। देखो मैंने यहाँ पर लिखा है पिंटरेस्ट, यहाँ पर मैंने Instagram लिखा है, तो ये नीचे आना चाहिए था, तो ये थोड़ा सा यहाँ पर जो है प्रॉब्लमेटिक हो गया है, ठीक है। तो ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये वर्टिकल, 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 ठीक है, वर्टिकल ये रहा। तो मैं एक काम करता हूँ, वर्टिकल को मैं इसकी जो पोजीशन है कोशिश करता हूँ इसकी पोजीशन को रिलेटिव करके टॉप कुछ ऐसा करने की कोशिश करता हूँ, बट ये तो इसके साथ जा रहा है, ऐसा करने से ये इसके साथ जा रहा है। मैं इसको इसके रिलेटिव में नीचे गिराना चाहता हूँ। तो ये कैसे किया जाएगा? मेरे हिसाब से अगर ये जो I M G class is equal to class top है, जो कि इन सारी पी एन जीज की क्लास है, अगर मैं इसके टॉप को चेंज करूँ तो it should work and yes it does, it does. तो मैं इसको 122 करूँगा, डॉट इमेज टॉप के टॉप को, डॉट इमेज टॉप के टॉप को, डॉट इमेज टॉप के टॉप को 122 करूँगा एंड that should work. और अभी देखता हूँ, यस it does. वाह यार मज़ा आ गया। लेकिन यार ये दोबारा से गड़बड़ हो गया शायद। हम्म, ये क्या लिख कर आ रहा है? Okay pixels, pixels, okay pixels, P X, P X, P X, P Z नहीं पी एक्स, ओके। और अभी देखता हूँ सब कुछ ठीक है कि नहीं। हाँ यार काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। ये देखो यूट्यूब का भी यहाँ पर आ गया। एक काम करता हूँ इसको ना 122 से थोड़ा और बढ़ाता हूँ ताकि यूट्यूब का जो लाइन है ना ये बिल्कुल परफेक्ट आ जाए। हाँ ये परफेक्ट आ गई अभी। तो 133 कर देते हैं इसको, 133 इंस्टेड ऑफ 122, 133 करते हैं। और हाँ यार मैंने फुटर को हाइड कर दिया था क्योंकि उस टाइम वो मुझे बहुत ज़्यादा अनॉय कर रहा था, तो फुटर को भी मैं यहाँ पर जल्दी से वापस ले आऊँगा। और अभी ये फुटर जो है बहुत ज़्यादा दोबारा मुझे अनॉय कर रहा है, तो मैं सबसे पहले ये देखता हूँ कि यहाँ पर ये कहाँ पर है फुटर। हाँ ठीक है, ये फुटर नीचे है, बट जैसे ही मैं रिस्पॉन्सिव मोड में आता हूँ ये फुटर ऐसे चिपक क्यों जा रहा है? देखता हूँ मैं यार यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रही है। जो मेन सेक्शन है इसकी हाइट को लेके कुछ ना कुछ गड़बड़ है, आ, जो कि मुझे फिगर आउट करना पड़ेगा यार कि क्या प्रॉब्लम है। फर्स्ट सेक्शन को मैंने शायद हाइट दे रखी है, सेकंड सेक्शन को मैंने हाइट दे रखी है। Height, height eighty V H, इसकी हाइट मैंने हटाई सेकंड सेक्शन की तो ये और ऊपर चला गया। Wow. H R first section, how about कि मैं बॉडी को जो हाइट है वो दे दूं और मैं कहूँ हाइट अनसेट। तो इसको फिक्स करने के लिए जो सेकंड सेक्शन है इसकी हाइट को मैंने बढ़ा दिया है, इसकी हाइट को मैं 141 कर रहा हूँ और ये फिक्स हो गया है। आप देख सकते हो ये फिक्स हो जाएगा जैसे ही मैं इसकी हाइट को बढ़ाऊंगा। क्या ये फुटर भी रिस्पॉन्सिव है? हाँ, ये footer is pretty much responsive. इसकी हाइट को मैंने 141 वी एच कर दिया है। इनफैक्ट मैं ये पूरा ही कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और सिर्फ हाइट वाला पार्ट मैं लूँगा, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करूँगा। अब ये CSS को आप लोग अरेंज कर लेना क्योंकि मैंने इसको बहुत अच्छे से अरेंज शायद नहीं किया है। और अभी वेबसाइट देखो कितनी बढ़िया लग रही है, रिस्पॉन्सिव है। अगर आप nav बार की हाइट थोड़ी छोटी बड़ी प्रेफर करते हो तो वो आप कर लेना, feel free to do that, but otherwise ये बहुत सही दिख रहा है। वाह यार मज़ा ही आ गया यार इसको देखकर।
अमेजिंग। अब मैं क्या करूँगा कि इसको एक नेक्स्ट जे एस प्रोजेक्ट में डालने वाला हूँ और नेक्स्ट जे एस प्रोजेक्ट में डालने के लिए मैं ये पूरी CSS कॉपी करूँगा और इसको जे एस एक्स में कन्वर्ट करूँगा। तो मैं जल्दी से क्या करूँगा, नेक्स्ट जे एस थर्टीन ऐप में जाऊँगा और यहाँ पर एक कमांड फायर करूँगा और, और उसके बाद जो है मैं एक ऐप बनाऊँगा। मैं यहाँ पर जल्दी से इंस्टॉलेशन पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पर एन पी एक्स क्रिएट और मैं इसका नाम रखने वाला हूँ पोर्टफोलियो नेक्स्ट, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक टर्मिनल खोलूँगा और मैं इसको फायर करूँगा और create next step, yes I want install it, portfolio प्रोटनी पोर्टफोलियो नेक्स्ट, ठीक है। टाइपस्क्रिप्ट नो नो नो, मैं सब कुछ डिफ़ॉल्ट चुनते हुए इस प्रोजेक्ट को बना लेता हूँ जल्दी से और फिर इसके बाद इसको वी एस कोड में खोलूँगा। Let's wait for this to finish और uh, मैं सिंपली जो मेरी CSS है उसको ग्लोबल्स में डाल दूंगा और जो मेरा पेज है उसको मैं होम पेज बना दूंगा। सो या ये बन चुकी है। मैं सी डी करूंगा और मैं पोर्टफोलियो नेक्स्ट में जाकर कोड डॉट फायर करूंगा और ये वी एस कोड में खुल चुका है। और वी एस कोड में तो मेरी ये वाली ऐप भी खुली हुई है, पोर्टफोलियो वेबसाइट index dot HTML, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा कि जो ये सारी फाइल्स मुझे मिली हुई थी और ये सब कुछ था, मैं इन सब चीज़ों को रखते हुए सबसे पहले तो क्या करूँगा, जो स्टाइल्स है मेरे स्टाइल्स को कॉपी करूँगा, स्टाइल्स को कॉपी करके ग्लोबल स्टाइल्स में डालूंगा। तो मैं इसको कॉपी करूँगा और मैं एक काम करता हूँ कि डेस्कटॉप टू, ओके, तो ये डेस्कटॉप टू में है, ग्रेट। या फिर मैं एक काम करता हूँ, इसको डेस्कटॉप थ्री में ले जाता हूँ। ऐसे काम करना थोड़ा ईजी हो जाएगा। ऐप में जाऊँगा, पेज डॉट जे एस में जाऊँगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, उप्स, मैं सबसे पहले globals dot C S S में ये जो मेरी CSS है ना इसको पेस्ट करूँगा और इसके बाद यहाँ पर you know मैं रिटर्न क्या करूँगा, मैं रिटर्न करूँगा ये मेरा जो बॉडी है, ठीक है। तो यहाँ पर एक हेडर आएगा, मेन आएगा, फुटर आएगा, ठीक है। और यहाँ पर मैंने टाइप जे एस की एक स्क्रिप्ट डाली हुई है, तो टाइप जे एस को React में कैसे करना है ये भी हम फिगर आउट कर लेंगे। अभी के लिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आया और मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से सब कुछ यहाँ डाल दिया। अब एक चीज़ होती है कि क्लास इज इक्वल टू को हमें रिप्लेस करना पड़ता है class name is equal to से, ठीक है। और जो I M G tag होता है उसको इस तरह से क्लोज करना पड़ता है, इस सेल्फ क्लोजिंग टैग्स को कुछ ऐसे करना पड़ता है हमको। तो ये सब करने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा कि ये सब कुछ कर दिया ना मैंने रिप्लेस, शायद कर ही दिया है, नहीं भी किया होगा तो मुझे पता चल जाएगा यार, एरर आ जाता है, लाइन नंबर पता चल जाती है कौन सी लाइन नंबर में एरर है। I think we are good to go now. मैं यहाँ पर लिखूँगा N P M run dev, जो कि एक डेव सर्वर को शुरू कर देगा, और मेरी पोर्टफोलियो वेबसाइट मुझे एज अ React प्रोजेक्ट बनकर मिल गई है। हाँ, internal server error, let's see कि क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि no utility classes detected. Okay, तो हम एक्चुअली टेलविंड यूज़ कर रहे हैं, बट दैट्स फाइन। दोबारा से रीस्टार्ट करता हूँ सर्वर को और देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है। Compile successfully and yes it works. बस यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि इमेजेस नहीं है और उसी के साथ साथ शायद CSS भी बहुत अच्छे से लोड हुई नहीं है, तो फॉन्ट नहीं हुई है लोड अच्छे से, तो फॉन्ट को भी हमें लोड करना होगा ठीक से। फॉन्ट, फॉन्ट यहाँ पर मैंने कौन सी यूज़ की थी ये देखता हूँ सबसे पहले। ओके, तो मैंने यहाँ पर ये फॉन्ट, ये, ये चीज़ जो यहाँ पर डाली हुई है, ये सब मुझे अपने लेआउट में डालना होगा। तो कुछ नहीं, मैं एक लेआउट डॉट जे एस बनाऊँगा जो कि बनी हुई भी है ऑलरेडी, और यहाँ पर डाल दूँगा इसको ऐसे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर दूँगा। और ये क्या दिक्कत आ रही है, इसको मुझे ऐसे क्लोज़ करना पड़ेगा। हाँ अब ठीक है, और अब शायद ये प्रॉब्लम चली जाएगी। तो रीलोड करूँगा इसको, थ्री एरर्स दिखा रहा है, हाइड्रेशन फेल्ड। I think मुझे सर्वर को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। लिंक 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 मैंने डाला, ओके, फिर बॉडी डाला, बॉडी के अंदर चिल्ड्रन। अभी देखता हूँ क्या दिक्कत है। ओके, सो प्रॉब्लम ये थी कि मैंने यहाँ पर हेड टैग के अंदर नहीं डाला था इसको, अभी मैंने इसको हेड टैग के अंदर डाल दिया है और अब ये बिल्कुल सही सही काम कर रहा है। ठीक है, बढ़िया। अब हमें करना क्या होगा, यहाँ पर सब कुछ हमने कर लिया है एक्सेप्ट द फैक्ट कि पब्लिक फोल्डर के अंदर मुझे वो सारे आइकन्स डालने होंगे जो कि मैंने यहाँ पर डाले हुए थे। मैं दिखाता हूँ आपको। तो हमारी पोर्टफोलियो वेबसाइट में ये सारे आइकन्स थे। मैं इनफैक्ट क्या करता हूँ, ये सारी फाइल्स कॉपी कर लेता हूँ except index dot HTML और पोर्टफोलियो नेक्स्ट नाम से मैंने बनाई है अपनी ये ऐप। पब्लिक के अंदर इसको डालूँगा और रीलोड करूँगा तो ये सारी इमेजेस भी अभी वापस आ गई हैं। ओके, यहाँ पर HTML की इमेज क्यों नहीं आई, देखता हूँ HTML की इमेज क्यों नहीं आई यार, शायद उसको मैंने अलग तरीके से लिखा हो। इसको मैं बंद कर देता हूँ अभी, मुझे इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है। अभी मैं अपने पेज डॉट जे एस में देख सकता हूँ जाकर कि क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं। तो S R C is equal to जो YouTube dot P N G है, इसको मुझे slash YouTube dot P N G करना पड़ेगा। सिमिलरली एफ बी को भी यही करना पड़ेगा, इसको भी यही करना पड़ेगा। जहाँ जहाँ पी एन जी आ रहा है वहाँ वहाँ मुझे ऐसे करना पड़ेगा। S R C is equal to में स्लैश करना पड़ेगा। तो इसमें छोटे मोटे एडजस्टमेंट्स थे कुछ जो कि मैंने अभी अभी कर दिए हैं। अब आप लोग को मैं ये बताता हूँ कि इसको होस्ट कैसे करना है। सबसे पहले हम इसको as a static website build करेंगे और उसके लिए जो कमांड होता है वो होता है नेक्स्ट बिल्ड, ठीक है। और नेक्स्ट बिल्ड डायरेक्टली यहाँ पर चलेगा चलेगा नहीं, मैं बताता हूँ आपको ये क्यों नहीं चलेगा। आपको ये स्क्रिप्ट्स को यूज़ करके चलाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, N P M run build करूँगा, तो ये जो है नेक्स्ट जे एस ऐप जो है बिल्ड हो जाएगी। अब क्या होता है कि अगर आप इसको as a static app host करना चाहते हैं तो नेक्स्ट एक्सपोर्ट आप यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट एक्सपोर्ट, स्टैटिक एक्सपोर्ट्स, और यहाँ पर आप देखो कि कुछ इस तरह से आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपने यहाँ पर आउटपुट में एक्सपोर्ट लिख दिया नेक्स्ट कॉन्फ़िग में, तो after running next build next J S will produce an out folder which contains H T M L, C S S, J S assets, ठीक है। तो चलो यार ये चीज़ करते हैं। अभी यहाँ पर हम अपनी नेक्स्ट कॉन्फ़िग में जाकर ये चीज़ ऐड कर देते हैं और अब यहाँ पर N P M run build करते हैं और ये यहाँ पर एक आउट फोल्डर बनाकर हमारे लिए एक्सपोर्ट कर देगा, ठीक है। तो ये देखो आउट फोल्डर बन गया और ये जो आउट फोल्डर है इसको हम डालने वाले हैं अपनी Hostinger में, ठीक है। तो मैं Hostinger में आ जाता हूँ, कहाँ गई Hostinger, ठीक है, Hostinger dot com log in, और लॉग इन करने के बाद लॉग इन बाय गूगल करूँगा और अपने अकाउंट में साइन इन करने के बाद ये वाला फोल्डर रेडी रखूँगा। कौन सा फोल्डर? आउट वाला फोल्डर। आउट फोल्डर ये रहा। ये जो सारे कंटेंट है ये मुझे डालने होंगे अपनी Hostinger में। तो यहाँ पर मैं मैनेज पर क्लिक करूँगा और मैनेज पर क्लिक करने के बाद बाय the way मैंने टाइटल सेट नहीं किया इसका, आप लोग टाइटल सेट ज़रूर कर लेना, ठीक है। और ये करने के बाद वेबसाइट कनेक्टेड सब कुछ, या फिर टाइटल सेट कर लेते हैं यार, मुझे पता है लोग कहेंगे यार इतनी छोटी और इतनी इम्पैक्टफुल चीज़ क्यों नहीं करी, तो चलो यार कर देता हूँ, ठीक है। तो कैसे आप कर सकते हो ये भी मैं बताता हूँ आप लोग को। नेक्स्ट जे एस में आपको अगर मैं दिखाता हूँ आपको नेक्स्ट जे एस थर्टीन ऐप, आप मेटा डेटा एक्सपोर्ट कर सकते हो जो कि इस तरह से किया जा सकता है। तो आप पेज का टाइटल और पेज का डिस्क्रिप्शन कुछ इस तरह से दे सकते हो। ये टाइप स्क्रिप्ट है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हैरीज डेव पोर्टफोलियो और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डिस्क्रिप्शन में hi this is Harry's dev portfolio, ठीक है। और दोबारा से ऑब्वियसली रन करना पड़ेगा मुझे ये कमांड, और फिर उसके बाद मेरा जो आउटपुट है वो पॉपुलेट हो जाएगा। लेकिन इतनी देर में मैं Hostinger में कहाँ पर फाइल्स डालनी है ये फिगर आउट कर लेता हूँ। तो वेबसाइट आपकी होस्टिंग प्लान से कनेक्टेड है। अब हमें सिंपली होस्टिंग पर जाना है और होस्टिंग पर जाने के बाद मैनेज पर क्लिक करना है। तो अपलोड करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ वेबसाइट्स में जाएँ, फिर मैनेज में जाएँ, फिर फाइल मैनेजर में जाएँ। जो Harry's dev portfolio dot in है, इसका फाइल मैनेजर मैंने यहाँ पर खोल लिया है और ये फाइल मैनेजर मुझे सारी फाइल्स दिखा देगा। और मुझे सिंपली करना क्या है, पब्लिक HTML के अंदर ये सारी फाइल्स को जो है उठाकर अपलोड कर देना है और रिप्लेस भी कर देना है, और मेरी जो वेबसाइट है वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगी, ठीक है। तो Harry's dev portfolio dot com जो है वो मैं खोलूँगा अगर, तो देखो हैरी डेवलपर पोर्टफोलियो, ये अभी अपडेट नहीं हुई है बाय the way, अभी अपडेट हो गई हैरीज डेव पोर्टफोलियो। हाँ अब ये अपडेट हो गई है आई गेस. और डाउनलोड रिज्यूमे, गिटहब इंस्पेक्ट करो और देखो कि कैसी चल रही है। ये रिस्पॉन्सिव हो गई है, तो हाँ ये रिस्पॉन्सिव हो गई है। और मैंने इसको as a next J S app इसलिए बनाया है क्योंकि नेक्स्ट जे एस में पॉसिबिलिटीज़ एंडलेस है, आप कई चीज़ें कर सकते हो। सो आई होप कि आप लोग को जो ये एक्सटेंशन था इस वीडियो का ये समझ में आया। अब अगर मैं इस पर काम करने बैठ गया तो बहुत घंटे भी लग सकते हैं, पाँच छः सात आठ घंटे तक हम इसको इम्प्रूव करते रह जाएंगे। तो मैं चाहता हूँ वो आप अपनी अपनी पर्सनल पोर्टफोलियो वेबसाइट्स के साथ करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.